दोस्तों पार्ट 6 में जो है हमने doji candlestick pattern के बारे में सीखा था और doji candlestick pattern जो होते हैं, जो इनका फॉर्मेशन होता है, कई टाइप का अलग अलग फॉर्मेशन होता है, अलग अलग पैटर्न होते हैं और ये जितने टाइप के doji pattern बनते हैं उनके अलग अलग नाम हैं। तो आज की इस वीडियो में जो है हम लोग यानी कि हम लोग dragon fly doji candlestick pattern के बारे में जानने वाले हैं और ये candlestick कैसे बनता है, ये सारी चीज़ें जो है हम लोग इस वीडियो में जानेंगे और इसका मार्केट पर इम्पैक्ट क्या पड़ता है और इसका फॉर्मेशन क्या होता है, स्ट्रक्चर, सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप जो देख रहे हैं ये एक doji candlestick pattern है। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके का अगर candlestick pattern आपको चार्ट पे दिखता है तो समझ लीजिए ये एक जो है dragon fly doji candlestick pattern है। तो क्योंकि ये जो है इसका ऊपर देख रहे हैं टॉप, ये जो है ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस इसका जो है टॉप पे है और इसका एक लॉन्ग यहाँ पे टेल आपको दिख रहा है जिसे शैडो भी बोलते हैं। जो लोअर शैडो है, जब ज़्यादा लंबा ज़्यादा लॉन्ग होता है तो उसे जो है लॉन्ग टेल्स बोलते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, तो इस तरीके का फॉर्मेशन कहीं भी अगर बनता है तो समझ लीजिए ये एक डोजी ड्रैगन फ्लाई है, ड्रैगन फ्लाई डोजी है। लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना है, डोजी कब बनता है। डोजी जो ड्रैगन फ्लाई डोजी है वो तभी बनेगा जब मार्केट जो है, मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउन ट्रेंड हो, यानी जब मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रही हो उस टाइम अगर कोई इस तरीके का candlestick pattern बनता है, इस तरीके का फॉर्मेशन बनता है तो समझ लीजिए ये एक dragon fly doji candlestick pattern है। और ये candlestick pattern हमें जो है बुलिश का इंडिकेशन देता है। यानी इस तरीके का candlestick pattern अगर डाउन ट्रेंड में मार्केट है उस टाइम बन जाता है तो समझ लीजिए कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकती है और ये हमें ये बताता है कि मार्केट यहाँ से, मार्केट का जो ट्रेंड है वो बुलिश ट्रेंड जो है यहाँ से स्टार्ट हो सकता है। तो इस तरीके से जो है हमें इससे ये सारी चीज़ें पता चल जाती है। तो ये मैटर नहीं करता कि वहाँ पे रेड ड्रैगन फ्लाई डोजी बना हुआ है या फिर ग्रीन ड्रैगन फ्लाई डोजी बना हुआ है, ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि ये कहाँ पे बना है। अगर इस तरीके का जो पैटर्न है, फॉर्मेशन है, अगर नीचे बनता है यानी कि डाउन बॉटम में बनता है जब मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रही हो तो समझ लीजिए मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है और बुलिश मोमेंटम जो है यहाँ से स्टार्ट हो सकता है। तो और यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो ये यहाँ पे टॉप पे आपको दिख रहा है ये जो है ओपनिंग प्राइस है और क्लोजिंग प्राइस है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लोजिंग प्राइस यहाँ पे है और यहीं पे ओपनिंग प्राइस है, यानी सेम प्राइस पे ही। फॉर एग्जांपल ले लीजिए, अगर 1915 पे मान लीजिए मार्केट जो है 1915 पे ओपन हुई है और उसके बाद मार्केट नीचे गई, मार्केट का जो प्राइस है वो गिरता हुआ नीचे गया 1900 पर। उसके बाद फिर जब मार्केट क्लोज होने का टाइम हुआ उस टाइम मार्केट फिर से जो है प्राइस मार्केट का उसी सेम प्राइस में 1915 पे ही पहुंच गया। उसके बाद मार्केट क्लोज हो गई। मतलब सेम प्राइस पे जब मार्केट का जो प्राइस है वो सेम उस पर क्लोज़ हो, यानी कि कोई भी candlestick pattern अगर इस तरीके से बन रही है जिसका ओपनिंग और क्लोजिंग जो प्राइस है वो सेम हो, तो समझ लीजिए वो एक doji candlestick pattern है। और अगर इस तरीके का candlestick pattern बनता है तो समझ लीजिए कि ये एक dragon fly candlestick pattern है। तो चलिए इसे हम जो है चार्ट पे भी यहाँ पे जान लेंगे इसके बारे में। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको जो दिख रहा है ये एक doji candlestick pattern है। और यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट जो है कंटिन्यूसली यहाँ पे डाउन जा रहा था, लेकिन उसके बाद यहाँ पे जैसे ही एक dragon fly doji candlestick pattern बनता है उसके बाद मार्केट यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे ही बनता है उसके बाद मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाती है और यहाँ से बुलिश जो है वो यहाँ पे मोमेंट जो है बियरिश ट्रेंड यहाँ से, सॉरी बुलिश ट्रेंड यहाँ से जो है स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट यहाँ से रिवर्स हो गई। मतलब कभी भी अगर चार्ट पे आपको इस तरीके का पैटर्न फॉर्मेशन दिखता है candlestick का, यानी ये dragon fly doji candlestick pattern आपको दिखता है बॉटम में जब मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रही हो, तो समझ लीजिए कि वहाँ से जो है मार्केट जो है रिवर्स हो सकती है। और एक चीज़ आपको ध्यान देना है, ये प्रॉपरली तब वर्क करेगा, इसका सबसे अच्छा रिजल्ट आपको तब मिलेगा जब आप एक सपोर्ट रेजिस्टेंस पर इसको बनते हुए देखेंगे। अगर कोई आपने वहाँ पे चार्ट पे जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस ड्रा किया हुआ है और ये जाके सपोर्ट पे बन जाता है, तो उस टाइम अगर सपोर्ट पे ये बनता है तो समझ लीजिए मार्केट का जो मूवमेंट है वो अच्छा खासा जो है बुलिश के साइड जो है यानी कि अप साइड जा सकता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद।